नमस्कार। पिछले कुछ दिनों से हम लोग सविनय अवज्ञा आंदोलन को पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं, देख रहे हैं। हमने देखा कि सविनय अवज्ञा आंदोलन के दरमियान तीसरा गोलमेज सम्मेलन आयोजित हुआ और तीसरे गोलमेज सम्मेलन ने भारत शासन अधिनियम 1935 की रूपरेखा तैयार की। भारत शासन अधिनियम 1935 की रूपरेखा तैयार की। इस अधिनियम को हम लोग दो तरीके से समझने का प्रयास कर सकते हैं। सबसे पहले संवैधानिक सुधारों के अध्याय में हमने इस बात का जिक्र किया था कि अभी तक जितने भी संवैधानिक सुधार किए गए अंग्रेजी सरकार के द्वारा, उनमें कोरिलेशन स्थापित करने की हमने वहां पर कोशिश की। दूसरा तरीका जो होता है, इतिहास की विभिन्न घटनाओं, इतिहास की विभिन्न घटनाओं से जोड़कर इस अधिनियम को देखा जा सकता है। इतिहास की घटनाओं से जोड़कर, से जोड़ते हुए इस अधिनियम को देखा जा सकता है। तो इस प्रकार संवैधानिक सुधारों की दृष्टि से तो हम लोग इस अधिनियम को बहुत पहले पढ़ चुके हैं, जिसका वीडियो इस चैनल पर अभी भी उपलब्ध है। आज हम लोग देखेंगे कि इतिहास की विभिन्न घटनाएं इस अधिनियम से किस प्रकार संबंधित हैं, जो आपको शायद कहीं ना मिले। आइए एक एक करके पहले समझते हैं कि कौन-कौन सी बातें इसमें जो भी प्रावधान दिए गए उसमें लगभग 90% प्रावधान ऐसे थे जो कभी न कभी किसी न किसी रूप में, चाहे वह भारतीयों के द्वारा या अंग्रेजी सरकार के द्वारा नियुक्त प्रतिनिधि के द्वारा प्रस्तुत किए गए थे। सबसे पहले शुरुआत करते हैं प्रांतों में द्वैध शासन प्रणाली की समाप्ति। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि साइमन कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में 1928 में यह अनुशंसा की थी कि प्रांतों में द्वैध शासन की समाप्ति कर दी जाए। इससे एक कदम आगे बढ़ के द्वैध शासन को प्रांतों में तो समाप्त कर दिया गया, प्रांतों में समाप्त कर दिया गया, लेकिन इसको केंद्र में लागू कर दिया गया था।
तो कहीं ना कहीं इसका संबंध साइमन कमीशन से है। दूसरी बात जो पहले अनुशंसित थी वह थी कि प्रांतों में स्वायत्तता प्रदान की जाए। हम लोग दो घटनाओं में इसका जिक्र देखते हैं। पहला नेहरू रिपोर्ट में, जिसमें कहा था, कहा गया था कि प्रांतों को स्वायत्तता प्रदान की जाए। इसी बात को दूसरे स्वरूप में नेहरू जिन्ना ने अपनी चौदह सूत्री मांगों में प्रस्तुत करने की कोशिश की थी कि सभी प्रांतों को समान स्वायत्तता प्रदान की जाए। इस प्रकार दूसरा प्रावधान नेहरू रिपोर्ट और जिन्ना की चौदह सूत्री मांगों से संबंधित है। तीसरा प्रावधान जो था अखिल भारतीय संघ की स्थापना, हम देख चुके हैं कि प्रथम गोलमेज सम्मेलन के दरमियान देशी नरेशों ने इस अवधारणा को प्रस्तुत किया था। चौथी बात, संघीय न्यायालय की स्थापना। जब gandhi जी ने औपनिवेशिक स्वराज की मांग की प्रबल वकालत की थी, उस मांग को ठुकराते हुए अंग्रेजी सरकार ने संघीय न्यायालय के की स्थापना का निर्णय लिया था और घोषणा की थी। बर्मा को भारत से अलग किया जाना, याद होगा जब बंबई में 28 दिसंबर उन 1885 को कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन हुआ था, जिसमें बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। उस अधिवेशन में नौ प्रस्ताव पेश किए गए थे। उनमें एक प्रस्ताव यह भी था कि बर्मा को भारत से अलग कर दिया जाए। इस प्रकार यह कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन से संबंधित है। अगली बात करते हैं, साइमन कमीशन ने भी इसकी अनुशंसा की थी। साइमन कमीशन ने अनुशंसा की थी कि बर्मा को भारत से अलग करते हुए सिंध और उड़ीसा को अलग प्रांत का दर्जा दिया जाए। इस प्रकार यह जो प्रावधान था, बर्मा को भारत से अलग किए जाने वाला प्रावधान, वह कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन और साइमन कमीशन की रिपोर्ट से संबंधित था। अगली बात, उड़ीसा और सिंध का निर्माण करना, अर्थात उड़ीसा और सिंध को पृथक प्रांत का दर्जा दिया जाना। आपको याद होगा कि पहली बार तो साइमन कमीशन ने इसकी अनुशंसा की थी कि सिंध और उड़ीसा को अलग प्रांत का दर्जा दिया जाए।
उसके बाद जिन्ना ने एक मांग अपनी चौदह सूत्री मांगों में रखी थी, वह थी कि बंबई से सिंध को अलग किया जाए। बंबई से सिंध को अलग किया जाए। तो इस प्रकार यह साइमन कमीशन और जिन्ना की चौदह सूत्री मांगों से संबंधित है। अगला प्रावधान था भारत परिषद को भंग किया जाना। यह प्रस्ताव भी याद होगा कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में पारित किए गए नौ प्रस्तावों में से एक था, जिसमें कहा गया था कि भारत परिषद की व्यवस्था जो कि इंग्लैंड से संचालित हो रही है अठारह के अधिनियम के तहत, उस व्यवस्था को समाप्त करते हुए भारत के शासन की जांच के लिए एक सरकारी आयोग का गठन किया जाए। इस प्रकार यह प्रावधान भारत परिषद को भंग किए जाने से संबंधित जो प्रावधान था, जिसको भारत शासन अधिनियम 1935 में समाहित किया गया था, इसका संबंध कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन से है। इस प्रकार अगर हम लोग देखें तो भारत शासन अधिनियम कोई एक सोच की उत्पत्ति नहीं है, यह कई लोगों के सोच की उत्पत्ति है, कई लोगों के सोच का परिणाम है जो हमें भारत शासन अधिनियम 1935 में देखने को मिला। ये अलग बात है कि लिन लिथगो ने लिन लिथगो ने सभी की सोच को समग्र रूप से एक कागज में तैयार करने का काम किया, लेकिन यह कहीं ना कहीं कई संख्या में बहुत सारे लोगों की सोच थी जो हमारे समक्ष भारत शासन अधिनियम 1935 के रूप में प्रस्तुत हुई और जिसे हम आज भी वर्तमान में भा-, स्वतंत्र भारत में देख रहे हैं, क्योंकि तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद में से लगभग 200 अनुच्छेद वर्तमान स्वतंत्र भारत के संविधान में शामिल किया गया है। कुछ को संशोधित रूप में स्वीकार किया गया, कुछ को अक्षरशः शामिल कर लिया गया। तो इस प्रकार समग्र सभी बहुत सारे लोगों की सोच ने एक पॉजिटिव रिजल्ट दिया जिसको हम आज भी देख रहे हैं। अगले अध्याय में इसी से संबंधित कुछ नया सीखने का प्रयास करेंगे। इस बार भारत शासन अधिनियम 1935 को और नए तरीके से समझने का प्रयास करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।